सरकार अब किसानों के घर घर जाकर गेहूं की सरकारी खरीद करेगी इसके लिए सायहापुर में नौखरीद अजेंसियों नी खरीद सुरू कर दी है बाजार में गेहूं का रेट परणने के बाद सासद ने खरीद लच्छ को पूरा करने के लिए किसानों के खरों से गेहूं खरीदने का फैसला किया है दरसल अभी तक सायहापुर में नौ खरीद अजेंसियों के 151 सेंटर किसानों से गेहूं की सरकारी खरीद कर रहे थे लेकिन बाजार में गेहूं का रेट सरकारी खरीद 1840 रुपए प्रति कुईंटल के करीब पहुँच गया बाजार में गेहूं की खरीद का रेट बढ़ने से किसान आलतियों को अपना गेहूं बेच रहे थे ऐसी स्थिती में सरकारी खरीद का लच्छ पूरा कर पाना बेहद मुस्किल था आपको बता दें कि सायापुर में गेहूं की सरकारी खरीद का लच्छ दो लाग सतर हजार पांच सो मीटरिक टन रखा गया है जिसके सापेच यहां एक लाख पचतर हजार सास्थो बानवे मीटरिक टन ही खरीद हो पाई है गेहूं की सरकारी खरीद का लच्छ पूरा करने के लिए सासन ने आज जिलों के किसानों के घर घर जाकर गेहूं की खरीद करने का आदेस जारी कर दिया है जिसके बाद यहां की सभी नौ खरीद एजिंसियों ने किसानों के घर से उनका गेहूं खरीदना शुरू कर दिया है ताकि लच्छ को पूरा किया जा सके फिलहाल जिलापरसासन को भरोसा है कि इस तरीके से वो अपना सरकारी गेहुं खरीद का लच्छे पूरा कर लेंगे कि इसे संपर करके प्रेइद करके उनका ग्यूम भूहीं तौल लेंगे उससे फाइदा है किसानों को करेकन पर लाने में जो आसे विदा नहीं होगी हम लोग फुद अपना बोड़ा लेकर जाएंगे वहां से तौल लेंगे और तौल करके हम भूहीं से सीजे भंढ़ारम जो है वहां किसानी नहीं जा रहे जा रहे हैं उससे खेद में कुस परगती हुई है और फिर इस मात्यम से हम से सीजे किसानों के दरवाजे पर जा कि सरकार आपके दौर पर आकर जो खरीद करेंगे हम लोग तो निश्य जरूप से हमारे जोगी खरीद बढ़ेगी और में झाल प्रेद टूर आपके जूर आपके जड़े जिश्य पना कि जोखता के जिए हुआ कि लिग्वाजे जुत वग्ट भी जिए जो लगए है झाल प्रफट बढ़ीग में प्रेदा प्जिवाजे जए लिंगाना वाल के लिए दूल प्रीद बढ़े में जड़े झाल